नमस्कार फ्रेंड्स, आज की रेसिपी में हमने एक बूंद भी तेल का इस्तेमाल नहीं किया है और इतनी टेस्टी है फ्रेंड्स कि आप यकीन नहीं करेंगे। चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। मैंने बारीक प्याज काटा है, धनिया, मिर्च और नमक स्वाद अनुसार लिया है। मैंने उसमें दो अंडे काट के डाल दिए हैं। तो हमने फ्रेंड्स इसमें एक बूंद भी तेल का इस्तेमाल नहीं किया है और ये टेस्ट में बिल्कुल कोई भी फ़र्क नहीं आया और ये अपने उसी टेस्ट में था। तो हमें इसे चम्मच से इसी तरह से फेंटेंगे ताकि इसमें अच्छे से हवा भर जाए। और देखिए फ्रेंड्स, मैं कुछ इसी तरह से फेंटेंगे। दो तीन मिनट तक आप फेंट लीजिए इसे अच्छे से ताकि इसमें सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए। और हम पैन गरम करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, हम पानी में ऑमलेट बनाएँगे। हम एक बूंद भी तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स, गरम पैन में हमें पानी डालना है और पानी में कुछ इस तरह का बबल्स आना चाहिए। ठंडे पानी में आपको बिल्कुल भी नहीं डालना है। जब पानी से इस तरह से बबल्स आने लगे, पानी उबलने लगे, तो आप अंडा जो फेंट के रखी थी उसे बीच में डालें और चम्मच की सहायता से धीरे धीरे उसे फैलाएँ। और जब पानी उबलने लगता है तो फ्रेंड्स देख सकते हैं साइड साइड से ऑमलेट पकना शुरू हो गया है। आप खोल के भी पका सकते हो, जल्दी है तो इसे आप ढक दो दो मिनट के लिए और आप बीच बीच में चेक करते रहें। फ्रेंड्स देखिए मेरा ऑमलेट बिल्कुल बन के तैयार और मैंने उलट पलट लिया है। उलटते पलट पलट के जब हम सुखा रहे होते हैं तो थोड़ा ऑमलेट टूट जाता है, तो उसकी टेंशन न लें। टेस्ट आपको गजब का मिलने वाला है। एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।